कि ये भी रात में वो आना चाहें तो हमारे दरवाजे खुले हुए सरकार गुंगी और बहरी है शाहिन बाग न कभी ठकाता और न कभी ठके जिन्दाबाद हिंदुस्तान जिन्दाबाद जो मांगे हैं सरकार की तरफ से आज तक कोई बात करने नहीं आ है उनसे आज हम बात करेंगे साहिन बाग की सुप्रीम कोट ने दो लोगों को न्यूक्त किया है संजे हेगड़े और साधना रामाचंदरन तो इस बीसे बात करने के लिए हमारे साथ शारीव है जामिया से लामिया की और मुहम्मद सकील है तो शारीव आप कुछी इस बारे में सब्सक्राइब करने के लिए उनके पास प्रस्ताव बेजा है दो दो वकील है और साथी साथ एक बिरोक्राइट भी आ रहे हैं उनके साथ अब उन लोग के ऊपर निरवर करता है कि वह रास्ता खाली करेंगे की नहीं करेंगे तो यह बस रास्ता खाली करने की माहनों को दर्किनर किया जाएगा बस यह रास्ता खाली करने के एक चाल ہے आप कहना चाहते हैं सुप्रीम कोर्ट इन सब मामलों में नहीं पढ़ता है सुप्रीम कोर्ट के काम नहीं है हमारी मांग सुप्रीम कोर्ट से नहीं है जो शाहिन भाग में पोटेस्ट कर रहे है जामिया में पोटेस्ट हो रहा है देश के किसी भी कोने में पोटेस्ट हो रहा है उनकी लड़ाई स सुप्रीम कोर्ट से नहीं हो सुप्रीम कोर्ट से कोई मांग नहीं कर रहे हैं उनकी बात बेसिकली है सरकार के साथ अब सुप्रीम कोर्ट जो रास्ता खाली करवाने की बात कर रही है क्योंकि सुप्रीम कोर्ट में पेटिशन तायल किया क्या था कि रास्ता बंद होने की वैस सब्सक्राइल तो सुप्रिम कोट करने के लिए दू को, लोगों के लोगों को कह talkinा हम रास्ता खाली नहीं करेंगा है। साहिन भाग माग यह के हिंदुस्तान और अन्दोलन रहा है यह जो रास्ता खाली करने आ रहे हैं या निट के गयाएने तो वो लोग अपनी अपनी राय जो पेश की गई है जिस जाये से हम प्रोटेस्ट कर रहे हैं बावन दिन हो गई या अठाग सतर दिन हो गई लगवग सतर दिनों में अब तक सरकार की तरफ से कोई ये महमला नहीं आया है कि हम उस पे रोशनी डाले या या पेश करें जैसे कि हमारे प्राइम मिनश्ट साथ प्राइम नरिल मुरी साथ ने ये कहा था कि एनर्सी पे कोई बातचीत नहीं होई है अलागे पहले हमारे राश्ट पती बो फरी रक्षामन गिरह मंतरी साथ हम इस रह कर रहेंगे तो इन दोनों बातों में ये बात नहीं दराती है या तो हमिश्ट धूटे हैं या नरिंदर मुरी जूटे हैं इन दोनों में कोई एक जूटा है, आप कहना चाहते हैं? जी, जी, मेरा मतलब ये है कि अमिश्ट गरहम अंतरी साहब ने ये कह दिया कि हम NRC लाके रहेंगे और असेंबली में, परलिमेंट में कह रहे हैं और हमारे प्रामिली लमेदान में ये कहते हैं कि NRC पे कोई चर्चा नहीं हो रही है, चर्चा नहीं है, तो ये प्रोटेस्ट जो हो रहा है, इन पर चर्चा होने के अबजूद भी, क्यों हम पे लादा जा रहा है? ये क्यों है, और अनर्फ कहना चाहते हैं कि सरकार गुम्रा कर रही है, अच्छा अच्छा, एक सवाल आपसे कि लोगों का कहना है कि शाहिन भाग धीरे-धीरे ठकता जा रहा है, मतलब तूटता जा रहा है, इस पे आप कहिए सरकार बाते नहीं सुन रहा है, सतर दिन होगे सर कोपर है, जिनको इस देश से प्यार है, और देश से प्यार करणे वाला कभी ठकता नहीं है, तो ये जो लोग भी गलत फैमी पाल रहे हूं, कि सतर दिन हो गहा है या साथ सो दिन के बाद और ठक जाएंगे, वो इस गलत फैमी में गुमरा हो रहे हैं शाइन बाग ना कभी थका था ना कभी ठाकेगा आने वाले अगर 70 नों में और भी सरकारु नहीं मानतीwelt तो और विरोत करेंगे आ initіш के आप देख यह होंगे जिसे देश तरह से एक त्माम कोनों में दिन परती दिन आप तक यह सरकार सुन न ले यह सरकार क्योंकि लोग कहते हैं गुंगी और बहरी हो चुकी है सरकार का इतना दाय तो बनता है कि वो जो भी प्रोटेस्ट कर रहे हैं उन लोगों के पास आ कर उनकी बात सुने सरकार किस लिए होती है जनता के लिए होती है सरकार और जनता की सरकार है तो जनता की ही बात नहीं सुन रही है तो फिर सरकार लेकिन अमिस्जा ने तो बोला था कि हम साहिन बाग के परदेस्कारियों से मिलने मिलना चाहते हैं तो इस पर क्या हम लोग ने वेलकम तो किया था बहुत अच्छी बात है आये मिले लेकिं चलो भी मंत्रीयेंख अपने वहास प्मेखी कमी आंके पास इस बात इन ही करते हो। माइच अदुन मेनी है कि स्वाथाज करेंगे करें और आपकर स्वागत करेंगे आपसे ना तो अमारी कोई दिश्मनी ना कोई दोस्तिं हे हाँ अगर हमारे गिरह मंतरिय हैं आप एस देश गिरह मंतरिय हैं तो हम इस दायरे से आपका सम्मान करेंगे यह जो NRC और C.A. लागु जो किया है इसको ख़तम कर दें बस हम आपका सम्मान करते रहेंगे मतलब आप कहना चाहते हैं ति आप उनका वेलकम करने वाले था लेकिन वो नहीं है अब हमारे देश के प्रतान मंत्री और देश के प्रतान मंत्री शे हैं वह यहां कि है धान्य वाले मेर यहां की है। 91 जाय में पर जाते हैं उनके लिए कुछ नहीं करते हैं उनके लिए कुछ नहीं करते हैं और हमारे उपर देशवक्ती का कहते हैं का कि हम देशवक्त से नहीं 지금 हमारा सीना वतन से भरा हुआ है यह मातर भूमी जब तक के हम इस दुन्या में रहे हैं जब प्रबूमी Sum racks जब तक के मेरा वतन मेरे सीने में बहरा रहीगा डिल चीर के ने चैनल को सबस्क्राईब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए और ताज अपडेट पाने के लिए बैल आइकन को दबाना ना भूलें